नमस्कार दोस्तों मैं हूँ सुजाता चोहान और आप सभी का अपनी ओनलाइन टीचिंग क्लासिज में एक बार फिर स्वागत करती हूँ आज एक पोईम लेकर आई हूँ आप सभी के लिए जिसका टाइटल है दरोड नौट टेकन और इसे लिखा है रोबर्ट फ्रोस्ट ने Robert Frost is an American poet Robert Frost एक American poet थे और Robert Frost की जो poetry लिखने की language है बहुत ही simple होती है उनकी poems बहुत ही simple से situations को दर्शाती है प्रन्तु इनके अंदर बहुत गहरा अर्च छिपा होता है ऐसी ही ये poem आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ इस poem में कभी कहते हैं कि जो decisions हम अपनी life में लेते हैं वही हमारे future को बनाते या बिगारते हैं हमारा future हमारे आज के decisions पर ही निरफर करता है उन्ही पर depend करता है तो चलिए start करते हैं ये poem Two roads diverged in a yellow wood and sorry I could not travel both and be one traveler long I stood and look down one as far as I could to where it bent in the undergrowth diverged का मतलब अलग-अलग हुई प्रिथक हुई बटी हुई yellow woods मतलब पीले जंगल जो पतज़ड के मौसम की वज़े से पीले हो गए है पेड उनसे पत्ते ज़ड रहे हैं इसलिए इन जंगलों को यलो कहा गया है traveler यात्री look down मैंने देखा undergrowth means पेड़ों के आसपास उगी हुई घनी जारियां इस पहले स्टेंजा में poet कहते हैं कि पीले जंगल में दो सड़के अलग-अलग रास्ते पर जाती थी poet एक जंगल में खड़े हैं जो पतज़र के एक मौसम के कारण पीला हो चुका है पीले हो गए है पेड़ और उसके पत्ते गिर रही हैं और वहाँ पर poet खड़े हैं और दो सड़के अलग-अलग रास्ते पर जा रही हैं poet के सामने दो सड़के हैं जो अलग-अलग दिशाओं में जाती हैं और वे कहते हैं कि मैं एक यात्री हूँ और इसलिए मैं दोनों सड़कों पर नहीं जा सकता मुझे एक रास्ता चुनना पड़ेगा इसलिए मैं बहुत देर तक खड़ा रहा और एक सड़क को वहां तक देखता रहा जहां तक मैं उसे देख सकता था और मैंने देखा कि उस सड़क पर बहुत सी जाडियां हैं वो सड़क जाडियों से भरी हुई है और अंत में मुड कर वह सड़क अदृश्य हो जाती है का मतलब है जिसका उपयोग कम हुआ है और फिर कहते हैं कवी कि मैंने दूसरी सड़क चुन ली मैं दूसरी सड़क पर चल पड़ा वह भी उतनी ही आकरशक थी जितनी की पहली और शायद इसी सड़क पर मुझे चलना था यही सड़क मेरे लिए ठीक थी क्योंकि इस पर ताज बोथ डैक मॉर्निंग इकुली ले इन लीवस नो स्टैप है ट्रॉडन ब्लैक ओ आए कैप द फर्स फर अनदर डे येट नॉइंग हाव वे लीड्स ऑन तु वे आई डाउटिड इफ आई शुड एवर कम बैक ट्रॉडन ब्लैक मिन्स कुछले जाने की वजह से काले हुए कभी कहते हैं कि उस सुभा दोनों ही सडकों पर पत्ते पड़े हुए थे दोनों ही सडके पत्तों से ढखी हुई थी और जिस सडक को मैंने चुना वह सडक अभी भी बहुत से पत्तों से भरी हुई थी और उस सडक के पत्ते किसी यात्री के ना जाने की वजह से पीले थे व और शायद कभी मैं इस रास्ते पर वापिस आ सकूँ और मैं भविश्य में काफी लंबे समय तक अहां भरता रहूंगा और यही कहता रहूंगा कि जंगल में दो रास्ते जा रहे थे उस जिस रास्ते को मैंने चुना जिस सड़क को मैंने चुना उसे बहुत कम लोगों ने चुना था और शायद इसी कारण मेरा जीवन दूसरों से अलग है मेरा जीवन में अंतर है और यहीं पर यह पॉयम समाप्थ हो जाती है प्रन्तु यह पॉयम हमें एक मैसिस देती है कि हम सभी की लाइफ में जो चॉइसिस आती हैं हमारी जिन्दगी इन चॉइसिस के कारण बिगड़ भी सकती है और बन भी सकती है हमें अपने डिसिजन सोच समझ कर लेने चाहिए ताकि हमें कोई पस्तावा ना हो हम यह ना सोचे कि अगर हम दूसरा रास्ता चुनते तो शायद हमारी लाइफ अच्छी होती बहतर होती और इसी के साथ आप सभी का धन्यवाद